अस्सलाम वालेकुम। आज मैं लाई हूँ आपके लिए अपने किचन में chicken namkeen karahi, जो कि हम चिकन से बनाएंगे। ये दूसरे बीफ में भी बनती है, मटन में भी बनती है, लेकिन मैं आज इसको चिकन में बनाऊंगी। तो सबसे पहले आ जाते हैं हम अपने इंग्रेडिएंट्स की तरफ। चिकन ले लेंगे हम एक किलो और प्याज ले लेंगे, दो प्याज हैं हमारे पास दरमियाने साइज़ के, काली मिर्च है, नमक और काली मिर्च है और नमक है और हरी मिर्ची है। तो सबसे पहले हम अपनी कढ़ाई में ऑयल डालेंगे, एक कप ऑयल डालेंगे। कढ़ाई में हमेशा ऑयल थोड़ा सा ज़्यादा डलता है। जब ये पक के तैयार हो जाती है तो फिर आप बेशक इसके ऊपर से ऑयल उतार लें। हम थोड़ा ज़्यादा ही ऑयल इसका इस्तेमाल करेंगे। ऑयल गर्म होते ही हम अपना चिकन जो है इसके अंदर डाल देंगे और इसको फ्राई कर लेंगे। तेज़ आंच पे हमने इसको फ्राई करना है, हल्की आंच पे इसको फ्राई नहीं करना। लाइट ब्राउन होने तक हमने इसको फ्राई होने देना है ताकि इसके ऊपर एक अच्छा सा कलर आ जाए। ये देखें आप, आंच आपने ज़रा तेज़ ही रखनी है, कम नहीं रखनी है आपने आंच। और अच्छी तरह से इसको चम्मच हिलाते हुए इसको फ्राई कर लेना है लाइट ब्राउन होने तक। जब ये इसका कलर लाइट ब्राउन हो जाए तो आप हम इसको चिकन को निकाल लेंगे ऑयल में से और एक साइड पे रख लेंगे और इसी ऑयल में हम अपना मसाला भूनेंगे। मैंने जो प्याज इसमें शामिल करने हैं, चिकन में हमेशा जो कढ़ाई नमकीन कढ़ाई बनती है उसमें प्याज जो है वो मैंने पहले गला लिए थे, दो प्याज थे, मैंने उनको पानी में, सिंपल पानी में इनको गला लिया था, फिर मैंने इसको मैश कर लिया। अब वो जो प्याज मैश किए हुए थे वो मैंने इसमें डाल दिए और अच्छी तरह से इसको भूनना है। दो हरी मिर्चें काट के मैंने यहाँ पे डाल दी हैं। अच्छी तरह से प्याज़ों को भूनना है ताकि इनका कच्चापन ख़त्म हो जाए और ऑयल ऊपर आ जाए। जैसे ये देखें थोड़ा थोड़ा ऊपर ऑयल आ रहा है तो इस स्टेज पे अब आके हम अपना लहसुन और अदरक का पेस्ट जो हमने बनाया था वो हम डाल देंगे और अच्छी तरह से इसको भूनेंगे।
बुनाई हमने इसकी बहुत अच्छी तरीके से करनी है। देखिए ये ऑयल हमारा ऊपर आ गया है और इस स्टेज पे मैंने यहाँ पे काली मिर्च, एक चम्मच काली मिर्च और एक चम्मच नमक और एक चम्मच सूखा धनिया डाला था यहाँ पे, वो मैं आपको दिखा नहीं सकी। ये हमने भून के तो हमने जो अपना चिकन जो है फ्राई किया था वो हम इसमें शामिल कर लेंगे और इसको फिर दोबारा से अच्छी तरह से भूनेंगे। कढ़ाई जो है हमेशा तेज़ आंच पे बनती है, कम आंच पे जब इसको हम बनाते हैं तो चिकन अपना पानी छोड़ देता है और वो उस तरह से सही तरह से नहीं बनती। हमेशा तेज़ आंच पे इसको बनाते हैं और इसका टेस्ट फिर लाजवाब आता है। इस स्टेज पे जब अच्छी तरह से ये भुन जाए तो हम इसमें दही ऐड करेंगे। ये तकरीबन एक कप दही है और इसमें ये ज़ीरा कुटा हुआ ज़ीरा है। इसको बारीक नहीं कूटना, मोटा मोटा कूटा हुआ है। इसके अंदर दही के अंदर इसको मिक्स करके दही को अच्छी तरह से फेंटना है। मिक्स करके फिर हमने इसमें कढ़ाई में शामिल कर देना है। पाँच मिनट के लिए हमने अच्छी तरह से इसको भूनना है ताकि दही का पानी जो है वो खुश्क हो जाए और हमारी कढ़ाई जो है वो रेडी हो जाए। आपने अदरक अदरक जो है उसको बारीक बारीक लंबी साइड तरह की तरह काशें उसकी बना लेनी है, काट लेनी है और हरी मिर्चें दो अदद काट लें बारीक और धनिया काट लें और बस ये हमारा कढ़ाई जो है वो बुन के तैयार हो गई है। अब हम इसके ऊपर अदरक और हरी मिर्च और धनिया डालेंगे और इसको दम दे देंगे। तकरीबन दस मिनट के लिए हम इसको हल्की आंच पे दम के लिए रख देंगे ताकि अदरक का और हरी मिर्च का अच्छा सा फ्लेवर इसमें शामिल हो जाए। बस अब इसको हम चेक करेंगे। देखें हमारी कढ़ाई बिल्कुल तैयार है और लाजवाब मज़े की लग रही है। अब हम इसको हम कर लेंगे डिश आउट। ये देखें जी, कढ़ाई हमारी जी बन के तैयार हो गई है, बड़ी मज़े की। ऊपर हम गार्निश के लिए ऊपर अदरक की बारीक काशें डालेंगे, हरी मिर्च से इसको गार्निश करेंगे और इसको देखें कितनी मज़े की लग रही है। आप भी इसको ट्राई कीजिएगा। मेरी रेसिपी पसंद आए तो फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कीजिएगा और दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।